Hi guys, welcome to Bitcoin Expert India. दोस्तों, crypto करेंसी मार्केट के अंदर एक अच्छा उछाल देखने के बाद में दोबारा से पैनिक देखने को मिल रहा है और bitcoin के अंदर भी जो है हमें करेक्शन देखने को मिल रही है। तो यहाँ से अब क्या लगता है, क्योंकि इतना सारा कुछ ग्लोबल सिनारियो होने के बाद में, लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आने के बाद में भी अभी जो पैनिक देखने को मिल रहा है, क्या ये करेक्शन है या जो एक हाइप बनी थी जो जिसने इसको इतना ऊंचा जो है पहुंचा दिया था, तो क्या उसका करेक्शन है या ये न्यूज़ जो है डाइजेस्ट हो रही है और दोबारे से bitcoin वही नेगेटिव के अंदर चल रहा है। तो ये सारी बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर दिया होगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। bitcoin हो या crypto करेंसी हो, वो हमेशा ही अप अप नहीं जाती, करेक्शन भी लेती है और ऐसे ही हमेशा ही डाउन डाउन नहीं जाती, वो अप भी होती है। bitcoin जिसने पिछले हफ्ते इतना कुछ प्राइस एक्शन देखा और वहाँ पे थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर से दोबारे से वो पैंतालीस हज़ार डॉलर चला गया। पैंतालीस हज़ार डॉलर जाने के बाद अब दोबारे से ये अपने इंपॉर्टेंट लेवल को टेस्ट कर रहा है और फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर्स के आसपास ही चल रहा है। टेक्निकली क्या पिक्चर चल रही है वो तो आपको बताएंगे, क्यों रेजिस्टेंस मिली, कहाँ रेजिस्टेंस मिली, अभी क्यों सपोर्ट है, वो सारी बात तो इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे जो थ्योरी बोली जा रही है, हम सबको पता है bitcoin को जैसे बोला जा रहा था कि एक ऑल्टरनेटिव निकल के आया जिसकी वजह से एक हाइप क्रिएट हुई। पैंतालीस हज़ार डॉलर पे हमने bitcoin को देखा कि एक ऑल्टरनेटिव है जहां ग्लोबल मार्केट डाउन डाउन जाए जा रही है लगातार Russia यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट के बीच के अंदर, और अभी भी वो सिलसिला चालू है। और एशियन मार्केट की बात करें और आज इंडियन मार्केट की बात करें, वो भी दोबारा टूटी हुई है। लेकिन अगर गोल्ड की बात करते हैं, जब फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर एक क्राइसिस आता है तो वो अप जाता है और जो गोल्ड है अभी भी वो ऊपर जाया जा रहा है। और bitcoin और crypto करेंसी को जो है एक ऑल्टरनेटिव की तरह देखा जा रहा था। खासकर मैं bitcoin को बात करता हूँ, जितनी हाइप हुई थी, जितनी अटेंशन मिली थी, तो यहाँ पे जो थ्योरी बोली जा रही है कि एक तो Russia वाला जो मैटर है कि Russia के अंदर जिससे सैंक्शन लगे हैं यूरोप और यूएसए की तरफ से, तो हो सकता है कि वहाँ के लोग जो है और बाइंग कर रहे हैं, crypto करेंसी के अंदर जा रहे हैं अपने रूबल को, करेंसी को छोड़ के, और क्योंकि हमें पता है जो वहाँ रशियन रूबल है वो का, काफ़ी अच्छा खासा गिर गया। लेकिन यहाँ पे जो ऑन चेन डाटा निकल के आया वो कहानी कुछ और कह रहा है। उनके हिसाब से अगर बात करते हैं तो वहाँ पे जो ट्रेडिंग है वो फिफ्टी परसेंट डाउन हुई है अगर उस हिसाब से देखते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और आपको बात बता दूं, जो ऑनलाइन होती हैं या जो इन एक्सचेंजेस पे होती हैं, जो Russia की बात करें या जो उनके डाटा को कैलकुलेट करते हैं, रशियन लोग सिर्फ यहीं ट्रेड नहीं करते हैं, रशियन लोग बहुत जगह और ट्रेड करते होंगे और कई चीज़ें जो है हमें पता ही नहीं होती, अंडर द टेबल होती हैं। तो यहाँ पे एक हाइप तो हुई, एक हमने bitcoin के अंदर स्पाइक भी देखा, Russia की बात करें, यूक्रेन की बात करें या ओवरऑल ग्लोबल टेंशन हुई, तो गोल्ड की तरह एक ऑल्टरनेटिव निकल के आया। लेकिन अगर इस थ्योरी को मानते हैं, ये थ्योरी सही नहीं बोली जा रही है कि रशियन लोग ही bitcoin को बढ़ा रहे हैं।
लेकिन यहाँ पे हम सबको नहीं भूलना चाहिए कि हमने इसका इम्पैक्ट देखा है और पॉजिटिव और ग्लोबल मार्केट से डीकपल, यानी कि जैसे ग्लोबल मार्केट रिएक्ट करती है उसके अलग तरीके से रिएक्ट हमने जो है गोल्ड को, अमूमन गोल्ड तो करता ही है, लेकिन crypto करेंसी को भी करते देखा है। लेकिन जो 15 मार्च की बात बोली जा रही है वो कहीं ना कहीं एक बड़ी टेंशन देती है। 15 मार्च को फेड की मीटिंग होनी है और उसके अंदर इंटरेस्ट रेट हाइक को लेके बहुत कुछ हो सकता है। अगर वैसा कुछ हुआ जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं तो हो सकता है ग्लोबल मार्केट हो या crypto करेंसी मार्केट हो, उसके अंदर और उथल-पुथल देखने को मिले। तो अगले 10-15 दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं crypto करेंसी के नज़रिए से, अगर ग्लोबल मार्केट के नज़रिए से। और जिस हिसाब से इतना कुछ टेंशन ग्लोबली हुई पड़ी है तो अमेरिका भी चाहेगा कि कुछ ऐसा अनसर्टेन ना करे कि जिससे और इम्पैक्ट उनकी इकॉनमी पे पड़े। लेकिन इस टाइम तो ऐसा लगता है कि फ़ायदा तो इन्हीं को हो रहा है सारी चीज़ों का। और हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए, जब भी ये फेड की मीटिंग होती है इंटरेस्ट रेट हाइक को लेके, crypto करेंसी के अंदर हफ्ते दस दिन पहले फ्लक्चुएशन देखने को मिलनी शुरू हो जाती है। और अगर फरवरी याद हो तो कितना कुछ हुआ था जब वो मीटिंग हो रही थी। साथ के साथ में अगर मैं बात करता हूँ, फरवरी अच्छा महीना रहता है, ग्रीन के अंदर क्लोज करता है, लेकिन मार्च के अंदर हमने bitcoin और crypto करेंसी पे यूजुअली प्रेशर देखा है। लास्ट टाइम भी अगर आप देखोगे या पिछले 10 साल को लेते हो तो ज़्यादातर ईयर्स के अंदर वो नेगेटिव में क्लोज हुआ है। तो एक साइकोलॉजिकल वो भी इम्पैक्ट पड़ता है और इसका प्रेशर हमें bitcoin और crypto करेंसी मार्केट पे भी देखने को मिल सकता है। आप खुद देखो एक चीज़, जब सात आठ हज़ार डॉलर पंप करता है तो करेक्शन आनी भी थी। टेक्निकली मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन एक और जो प्रेशर बना रहा है इस टाइम पे bitcoin के ऊपर वो है जो एक्सपायरी होनी है फ्राइडे को, और इसी की वजह से जो है हमें थोड़ा और प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर मैं टेक्निकली बात करूँ, अगर आपने हमारी Telegram को फॉलो नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, हम रेगुलरली वहाँ चार्ट शेयर कर रहे हैं। आप देखोगे हम रेगुलरली वहाँ चार्ट शेयर कर रहे हैं, जो भी अपडेट है वो आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, और इसके लिए हमारा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ। और हमने पहले ही बताया था, ये जो 100 एम ए है, अभी आपको दिख रहा होगा 100 एम ए, ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है ना, ये जो है 100 दिन का मूविंग एवरेज है। इसने 2-3 बार इसको यहाँ ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ सस्टेन नहीं कर पाया और रिजेक्ट हुआ। इसको फिर इमीडिएट सपोर्ट मिली लगभग 42,800 डॉलर, वहाँ सस्टेन नहीं कर पाया और फटाक से आके हमारे जोन के अंदर आ गया, जो कि हमने बोला था 40,300 से लेके 41,300 डॉलर्स। और आप देखोगे ये अब यहाँ पे अपनी एक सपोर्ट बना रहा है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन। ये हम ऑलरेडी आपको 3 दिन से आपको बता रहे हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन, तो इसलिए कह रहे हैं हमारे Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसी से कीजिएगा।
अगर मैं अभी टेक्निकली बात करता हूं तो ये जो 9 दिन का मूविंग एवरेज है, 21 दिन का मूविंग एवरेज है, या आपका 50, ये ग्रीन लाइन दिख रही है 50 डेज़ का जो मूविंग एवरेज है, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन निकल के आया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप ध्यान रखिएगा 40,300 से 41,300 डॉलर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन यहाँ पर है। और इंपॉर्टेंट बात क्या है, हमारी फेब की जो रेशो है ना फिबोनाची की, वो भी यहीं आती है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग जोन ये यहाँ पे होना चाहिए। और जैसे ही शाम को एक्सपायरी होगी, उम्मीद की जा सकती है कि उसका प्रेशर कम होने के बाद दोबारा से ये पंप कर सकता है। लेकिन अब जो इसके लिए रेजिस्टेंस होगा वो लगभग होगा 42,700 से 600 डॉलर। अगर उसके ऊपर जाता है फिर यही अपना 100 दिन का मूविंग एवरेज इसके लिए एक रेजिस्टेंस होना चाहिए। अगर इसके ऊपर पार करता है तो ही चांसेस बनेंगे कि ये अगला लेवल जो है, जो कि लगभग आता है 46,700 डॉलर, उसको टेस्ट करे। लेकिन अगर यहाँ सस्टेन नहीं कर पाता तो हो सकता है 40,300 तक ये टेस्ट कर जाए, जो कि इसके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आनी चाहिए। तो अगर अच्छे कॉइन आपको डिप में मिलते हैं, पार्ट में बाय करते रहिए। 2 4 6 महीने के अंदर आपको ये आइडिया भी नहीं लगेगा आपकी crypto करेंसी के अंदर आपकी क्या वैल्यू है। साथ के साथ में एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि प्रॉफिट भी बुक करते रहना है। हम आपको लगातार बोलते हैं जब भी आपके टारगेट हिट होते हैं, जैसे इथीरियम की बात करें हमारा टारगेट हिट हुआ, जैसे कि हम अगर दूसरे कॉइन्स की बात करें हमारे टारगेट हिट हुए, तो हमने कुछ पार्ट उसमें निकाल लिया ताकि अगर नीचे भी आए तो हम जो है उसके अंदर फ़ायदे में ही रहें। इस टेक्निक को शॉर्ट टर्म में अपनाना है और लॉन्ग टर्म में आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। कहीं ना कहीं गुड जो दुनिया के अंदर जिस हिसाब से एक्सेप्टेंस चल रही है और एक बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, एल सल्वाडोर ने तो लीगल टेंडर बना ही दिया है, स्विट्ज़रलैंड ने पूरे ने नहीं, लेकिन वहाँ की एक सिटी है लुगानो, उसने जो है bitcoin को लीगल टेंडर बनाने की बात कर रहे हैं। हमने तो नाम पहली बार ही सुना है इसका, लेकिन चलो कहीं से भी कोई भी न्यूज़ आए, अच्छी न्यूज़ होती है bitcoin crypto करेंसी की जब हमें एडॉप्शन देखने को मिलती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दिया Twitter, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।